पित्रो नमस्कार मैं वाइद्यनत्म संदिप पठेल निरामय आईर्वधिक आस्पिटल सुरत गुजरत इंडिया से बात करना हूं ट्रडिश्णल आयर्वईदा आज मैं खदीर के बारे में बताना चाहता हूँ खदीर का ट्रेटिश्णल यूज में बहुत फाइदा करता है जब भी पेइनफुल मैनार्ख रहता हो तो उसका कशाई दो चमच दो गलास पानी में रात को भीगो दीजिए सुबह में गरम करके गलास और सुबह में गरम करा सुबह में भीगो करके रात समको दैने से पेइनफुल मैनार्ख ठीक हो जाता है ए मैनोरिया जब पिरियर नहीं आता है तबी बार्ख दो चमच आधे कप पानी में लेकर के उबाल करके थोड़ासा सहट डाल करके पीने से सुबह साम पीने से पिरियर रेग्लियर हो जाता है बहुत इंपोटन्स खदिर का रोगल जब अनहील बूंड होता हो तब इक खदिर का पावडर अच्छी तरह से उप्वर्ट डालना है चाटना है और उसे ड्रेसिंग करना है अनहील बूंड बहुत जल्टीक हो जाएगा उसी तरह से जब कुछ कट जाता है कट का बूंड ह हो जाता है ब्लीडिंग चालू है तब ही पावडर लेकर के उसको अच्छी तरह से पेश्ट जैसा बना दीजिए बॉइल करके गरम पानी में बना पेश्ट बना दीजिए थोड़े सी अंदर स्पठिक अलदा दीजिए और उस पेश्ट को एपलाई कर दीजिए कट वुन ह हो जाएगा ब्लीडिंग स्टॉप हो जाएगा ट्राइडिस्ट लाइड़ा इस यूज ट्राइडिस्टनल वैद्यास इन दर फॉरेस्ट रिजिए एक बता दो बहुत कठिन उपाई और कठिन रोगों में खजिर उप्योग किया जाता है तो ऑल्वेश वाइद्य किये सला डॉक्टर की सला जरूरी है शुत्ते कि और वैद्यगंड आप खजिर का उप्योग करके सक्सेस पहिए धन्यवाद